तो चलिए दोस्तों, फिर से एक न्यू एपिसोड में आज हम अपने घर के पालतू पशुओं को बांधने के लिए सुंदर Designer और एक अलग प्रकार की mohri मोरखी किस तरह से बनानी है वो सीखेंगे। वैसे mohri के ऊपर पहले भी बहुत सारे एपिसोड अपने चैनल पर बन चुके हैं, आपने देखे भी होंगे और नहीं देखे तो कोई बात नहीं, ऊपर राइट कॉर्नर और नीचे डिस्क्रिप्शन दोनों जगह वीडियो की लिंक दे रखी है, जहाँ भी आपको सुविधा हो जाकर देख सकते हो, बढ़िया से सीख सकते हो। तो आज की mohri बनाने के लिए हमें चाहिए लगभग 10 एम एम मोटी और 25 फीट लंबी रस्सी। अब रस्सी किस प्रकार की हो, आपको जो भी रस्सी मिले आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो, ऐसा कोई फिक्स नहीं है। रस्सी के बाद एक मजबूत Bhawar kadi, तो इन दोनों चीज़ों का इस्तेमाल करके सुंदर Designer mohari किस तरह से बनाना है शुरू करते हैं। उससे पहले आप अगर चैनल पर पहली बार आए हो और मुझे पहली बार ही सुन रहे हो तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुभाष और आप देख रहे हो Look My Knots YouTube channel, जिसे आप सभी ने लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले 25 फीट लंबे रस्सी में से 8 फीट रस्सी को अलग कर देना, जैसे मैंने कर दी है। आप देख सकते हो नॉर्मल धागे से मार्किंग करके मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, बस ध्यान से देखिए, गौर से सुनिए, वीडियो को स्किप ना करें, जंप ना करें। तो मार्किंग से बाएं तरफ ये वाला हिस्सा है 8 फीट लंबा, इसको करते हैं साइड में। अब बचा हुआ हिस्सा है मेरे दाहिने तरफ। अब यहाँ क्या करना है, बचे हुए हिस्से को डबल कर लेना है। तो डबल करने के लिए हमें क्या चाहिए, इस रस्सी का दूसरा सिरा यहाँ पकड़ लिया और रस्सी को नॉर्मल तरीके से ऐसे डबल कर लेना है। डबल करने के बाद हमें क्या मिलेगा, एक सेंटर पॉइंट या फिर जो लूप वाला हिस्सा है वो मिल जाएगा, जैसे ये वाला। ठीक है, लूप वाला हिस्सा मिल गया। अब यहाँ एक बात बताना चाहूँगा, mohri को आप हाथ के ऊपर भी बना सकते हो या फिर नीचे टेबल के ऊपर या फिर कहीं ज़मीन के ऊपर रख के भी बना सकते हो। आज मैं आपको टेबल के ऊपर रख के बताऊंगा, क्यों? क्योंकि इसके अंदर जितनी भी रस्सी घूमेगी या फिर जितनी भी गठान लगेगी ये आपको साफ-साफ दिखाई देनी चाहिए, समझ में आनी चाहिए। ठीक है, तो ये मेरा अपना तरीका है। ये होने के बाद लूप वाला हिस्सा मिल गया। अब क्या करना है, लूप वाला हिस्सा इस तरह से लगा देना है। ठीक है दोस्तों, तो आपको पता है ये जो रस्सी के दो हिस्से बन गए, इसमें एक लंबा है एक छोटा है। तो छोटा हिस्सा आपने दाहिने तरफ लेना है, लंबा हिस्सा बाएं तरफ लेना है। तो पहले इसको सेट कर लेते हैं। ये होने के बाद अब क्या करना है, जैसे जो लूप वाला हिस्सा है यहाँ से लगभग एक फीट, वैसे तो ये जानवर के मुंह वाला हिस्सा बनेगा तो आप जानवर के हिसाब से आप उसको कम ज़्यादा कर सकते हो, पर मेरा एक सिखाने का तरीका एक आइडियल है। तो आप यहाँ से लगभग एक फीट तक इसको पकड़ लीजिए। मान लीजिए एक फीट यहाँ पकड़ लिया, तो यहाँ क्या करना है, यहाँ इस टाइप से एक क्रॉस लगा देना है। ठीक है, ये क्रॉस लग गया। अब क्रॉस किसका लगाना है, जो लंबी रस्सी है ये हमेशा ऊपर तरफ आनी चाहिए। ठीक है, ये क्रॉस लग गया, पीछे तक लगा देना है। क्रॉस लगने के बाद अब जो लंबी रस्सी है इसको दोबारा एक इसके साथ राउंड लेना है, ऐसे गोल राउंड करके यहाँ तक आ जाना। तो ये राउंड इसके ले लेते हैं। अब पीछे तरफ कैसे, ध्यान देकर देखिए, यहाँ, यहाँ क्या करना है, जो राउंड लगे तो अंदर तरफ से लेना है, ऐसे बाहर तरफ से नहीं लेना है, एक अंदर तरफ से लेना है और यहाँ तक पहुँच जाना है। देखिए, ठीक है, तो ऊपर तक हम यहाँ पहुँच चुके हैं।
ये ये होने के बाद जो छोटी रस्सी है इसको दोबारा वापस लेते और नीचे तरफ छोड़ देते, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ तीन हिस्से बन जाएंगे, यहाँ दो ही है, यहाँ भी तीन बनेंगे, बाद में बनेंगे। ठीक है दोस्तों, ये हो गया। अब इसको यहाँ पकड़ लिया और थोड़ा एक तीन चार उंगल बीच में गैप छोड़ना है और इस टाइप से इसको सेट करना है। बहुत ही बारीकियों के साथ आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, इतनी बारीकी आपको कोई भी नहीं बताएगा, तो ध्यान से देखिए, गौर से सुनिए, वीडियो को स्किप ना करें। ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद लेते हैं Bhawar kadi, क्योंकि इसके बीच में Bhawar kadi भी सेट करनी है। कहाँ करनी है, जो ऊपर का हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, इसका सामने वाला मुंह पकड़ लेते हैं ये, ठीक है, और इसके बाद Bhawar kadi का मुंह डाल देना है इस टाइप से और Bhawar kadi को आखिर तक ले जाना है। देखिए Bhawar kadi हम यहाँ तक ले गए। इसके बाद क्या करना है, जो सामने वाला हिस्सा है इसका एक बड़ा लूप पकड़ना है। जैसे हमने ये छोटा लूप पकड़ा मान लीजिए यहाँ, तो इसको और बड़ा कर देते हैं। बड़ा कहाँ तक करना है, जो हमने मार्किंग बनाई थी धागे से, इसको सीधा यहाँ लेकर ऐसे पकड़ लीजिए। ठीक है, ये पकड़ लिया। अब यहाँ ध्यान से देखिए, क्योंकि यहाँ रोप को पलटी लगाना है, किस तरफ से, बाएं तरफ से दाहिने तरफ लगानी है। तो बाएं के तीनों हिस्से पकड़ लिए, दाहिने के तीनों हिस्से इस टाइप से दबा के रखने और बाएं वाले तीनों हिस्से इसके ऊपर ऐसे पलटी लगा देने ये। ठीक है, ये हो गई पलटी। पलटी होने के बाद अब इन सभी हिस्सों को, ऊपर के तीन नीचे के तीन हिस्से, इनको इस टाइप से पकड़ लेना है, जिससे क्या होगा, हिलेगा नहीं। ये पकड़ लिया। इसके बाद जो सामने हमने बड़ा लूप छोड़ा है ये, इसको इस बड़े गैप से हाथ डालना है और दोनों लूप के हिस्से को पकड़ना है पीछे तरफ और बाहर तरफ निकाल देना है। ठीक, बाहर निकलने के बाद इसी रोप का जो देखिए बाएं तरफ का हिस्सा जो सामने ये, ये लूप, इसके अंदर दोबारा इसको उठाया और डालते हुए आगे निकाल दिया। यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा। बड़े आराम आराम से सिखा रहा हूँ क्योंकि आप मेरे साथ भी कर सकते हो, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। ये हो गया। ये बाहर निकलने के बाद दोबारा इसी लूप को, जो छोटे लूप है इनके नीचे से डालना है ऐसे और ऊपर तरफ निकालना है। ठीक है दोस्तों, अब उंगलियां हटा देते और धीरे धीरे इन सभी हिस्सों को टाइट करते, गठनों को टाइट करते और जहाँ मान लीजिए जहाँ आटी है उसको क्लियर करते हुए ऐसे घुमाते हुए सबको सेट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ तीन सिरे वाली गठन लग जाएगी। दोस्तों तीन सिरे वाली गठान अलग अलग पांच प्रकार से कैसे लगानी, इसके ऊपर एक डिटेल से एपिसोड बना हुआ है, आपने देखा भी होगा और जिन्होंने नहीं देखा आप देख सकते हो ऊपर राइट कॉर्नर और नीचे डिस्क्रिप्शन दोनों जगह लिंक दे रखी है, जहाँ भी आपको सुविधा हो जाकर देख सकते हो, बढ़िया से सीख सकते हो, क्योंकि उसके अंदर बहुत ही डिटेल से मैंने अलग अलग पांच प्रकार से कैसे लगाना है वो समझाया हुआ है। क्योंकि mohri के दुनिया में उन तीन सिरे वाले गठान का बहुत बड़ा रोल है, तो आप उसको जा, जाकर जरूर सीख सकते हो। ठीक है, तो ये हो गई तीन सिरे वाले गठान यहाँ सेट।
यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आता तो कोई बात नहीं, आप रिपीट करके देख सकते हो, आपको 100% समझ में आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये हो गया। अब क्या करना है, इसके बाद जो सामने हमने लूप बनाया था, ये इस लूप को थोड़ा और बढ़ाना है। कितना बढ़ाना है? लगभग 3 फीट। तो 3 फीट कहाँ से बढ़ेगा? जो 8 फीट रोप हमने अलग से छोड़ा था ये वाला, इसी में से बढ़ाना है। तो क्या करना है, यहाँ से इसको ढीला करना है और आगे खींचते चलना है ऐसे। तो इसको पहले 3 फीट बना लेते हैं। लूप को 3 फीट बढ़ाने के बाद अब क्या करना है, इसको घुमाना है। तो लूप आ जाएगा अपने तरफ ऐसे, ये वाला लूप अपने तरफ नीचे डाल दीजिए और बाकी मोहरियों को बढ़िया से सेट कर दीजिए। एक तरफ का हिस्सा बन चुका है, अब बनाएंगे दूसरे तरफ का हिस्सा। ठीक है, इसके बीच में जो दोनों लूप बने, ये वाले लूप, ये दोनों लूप बराबर होने चाहिए। थोड़ा बहुत अगर आगे पीछे है तो वो बाद में सेट हो जाते, पर ज़्यादा आगे पीछे नहीं होने चाहिए। तो इसको इस टाइप से सेट करना है। कैमरे में हो सकता है पूरी मोहरी नहीं दिखाई दे रहा हो, पर पीछे वाली जो गठान है इसका काम खत्म हो चुका है, इसलिए मैं इसको पीछे कर रहा हूँ। यहाँ ध्यान देकर देखिए, यहाँ यहाँ कैसे करना है, ये जो हिस्सा है देखिए ऐसे, ये पकड़ लिया। जो रस्सी बाहर से जा रही है इसको बाहर से पकड़ना है, जो रस्सी अंदर से, मान लीजिए अंदर से, इसको भी बाहर से ही पकड़ना है ऐसे। ठीक है, ये बारीकियाँ आपको समझ में आनी चाहिए। बाहर से पकड़ लिया। इसके बाद जैसे हमने पहले गठान को पलटी लगाई थी बाएं से दाहिने, अब यहाँ लगाएंगे दाहिने से बाएं तरफ। तो इन तीनों हिस्सों को ऐसे पकड़ लेना है, इन तीनों को ही पकड़ सकते हो और इनको आपस में पलटी लगा देनी यहाँ। ठीक है, और ये जो हिस्सा है ये जाएगा आप कहाँ, बाएं तरफ, बायां वाला आएगा दाहिने तरफ। यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा। ऐसे दो लूप बन गए और जैसे सामने एक छोटा लूप बना था पहले, उसी तरह से दो हिस्से बन गए। अब क्या करना है, इन दोनों हिस्सों को, सामने वाले दोनों हिस्सों को ये बीच वाले गैप से पीछे खींच लेना है, जैसे हमने पहले किया था, पीछे खींचना है। और मैंने आपको पहले कहा था जिस तरफ की तीन रस्सियां ऊपर तरफ से उसी तरफ इसको डाल देना है ऐसे, और ये जो पीछे लूप बना है इसका, इसके अंदर से होते हुए आगे निकाल देना है। ठीक है दोस्तों, ये बहुत आसान तरीका है और सेम तरीका हमने उस 5 प्रकार के गठानों के वीडियो में सिखाया हुआ है, तो आप उसको ज़रूर जाके ट्राई कर लीजिए, देख लीजिए। ये हो गया, इसको टाइट कर लेते हैं हल्का हल्का ये, और फिर इसी रस्सी को ये जो लूप बने हैं इसके अंदर डालना है, नीचे से ऊपर तरफ। ठीक है, और बाहर निकाल देना है ये। अब ये जो पीछे वाले हिस्से हैं इन दोनों को बराबर पकड़ते हुए टाइट करना है ऐसे, और जैसे हमने शुरुआती रस्सी को या शुरुआती जो गठान है इसको सेट किया था उसी तरह से इसको भी सेट करना है।
ध्यान ये देना है, ये जो हिस्से है ऐसे बराबर आने चाहिए एकदम size में, इसके ऊपर पलटी नहीं होनी चाहिए। भले इसकी जो आटी है गठान के अंदर चली जाए कोई बात नहीं, पर इसके बीच में आटी नहीं होनी चाहिए। तो एक बार इसको सेट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, mohri के दोनों तरफ की गठानें बहुत ही सुंदर तरीके से सेट हो चुकी है। और जैसे मैंने आपको पहले कहा था, mohri के बीच में कहीं भी आटी नहीं आनी चाहिए। तो आप देख सकते हो दोनों तरफ के हिस्से बिल्कुल प्लेन है, कहीं भी आटी नहीं है। और जो आटी आ भी जाती है तो उसको हम गठान के अंदर शिफ्ट कर देते हैं, यहाँ सेट कर देते हैं। तो ये बन गया जानवर के मुँह वाला हिस्सा। अब देखते हैं साइड वाला हिस्सा कैसे बनाना है। तो उसके लिए हम शुरू करेंगे जिस तरफ हमने भंवरकड़ी सेट की है या फिर जिस तरफ बड़ा वाला लूप बनाया हुआ है उस तरफ से। तो यहाँ भी लगाएंगे तीन सिरे वाले गठन। कैसे लगाना है ध्यान से देखिए। तो करना क्या है, सबसे पहले इस गठान को करना है पलटी। ऐसे पलटी करने के बाद यहाँ लगानी है तीन सिरे वाले गठान। तो हम लेते हैं भंवरकड़ी को आगे, क्योंकि एक सिरे के अंदर हम भंवरकड़ी की भी अटैच कर लेंगे। तो इसको यहाँ इस टाइप से बड़ा बना लेंगे, ठीक है। ये यहाँ बन गए रस्सी के तीन हिस्से। अब तीन हिस्सों को क्या करना है, आपस में लॉक करना है। लॉक कैसे करना है, शुरुआत करेंगे यहाँ से। तो इस हिस्से को डाल दिया इसके ऊपर ऐसे, बीच में जो लूप बना है इसको इसी तरह से पकड़ना है। फिर इस हिस्से को डाल दिया इसके ऊपर यहाँ, और तीसरे हिस्से को डालना है कहाँ, ये जो लूप बना है इसके अंदर, और इसको धीरे धीरे कर देते हैं टाइट, ठीक है। ये देखिए तीन सिरे वाली गठान यहाँ भी लग चुकी है। एक सिरे के अंदर हमने भंवरकड़ी को सेट कर दिया। एक सिरा थोड़ा लंबा रहेगा, एक जाएगा गर्दन के ऊपर बांधने के लिए। अब जो बीच का हिस्सा है ये कितना लंबा रखना है, जानवर के ऊपर है। ये हिस्सा आना चाहिए, ये जो हिस्सा आएगा ये आएगा जैसे जानवर की आँख होती है सीधा वो ऐसा अगर आप डायरेक्शन लोगे तो गले के नीचे आना चाहिए। तो उसी हिसाब से आप उसको कम या ज़्यादा कर सकते हो। ये बस मेरा सिखाने का तरीका है, आप जस्ट ध्यान देकर देखिए। ये भी हिस्सा कितना लंबा चाहिए, क्योंकि इसके अंदर हम खूंटे वाला जो रस्सी आती है उसको बांधने के इसको अटैच करेंगे, तो इसको भी कितना लंबा रखना है उसी हिसाब से आप उसको एडजस्ट कर सकते हो। फिर भी थोड़ा इसको और लंबा कर लेते हैं। ये ये होगा दोस्तों। अब एक तरफ का हिस्सा बन गया। अब उसी तरह से क्या करेंगे हम दूसरी तरफ का हिस्सा बनाएंगे। उसके लिए क्या करना है हमें, इसको करना है पलटी, ठीक है, ऐसे पलटी करना है। इसको घुमा दिया, ये मुँह वाला हिस्सा यहाँ सेट करते हैं, बाकी हिस्सा अंदर लेते हैं और ये हिस्सा इस टाइप से आएगा, ठीक है। ये आ गई अपनी Bhawar kadi। अब इस तरफ भी सेम पहले जैसी तीन सिरे वाली गठन लगानी, पर लगाने का तरीका अलग है, इसलिए मैंने आपको पहले कहा था उस एपिसोड को आप देखिए, आपको अलग-अलग पांच प्रकार सीखने को मिल जाएंगे। फिर भी दूसरा एक प्रकार है जो आपको मैं यहाँ रिपीट करके दिखा रहा हूँ। तो करना क्या है, जो बाहर की रस्सी ये वाली, इसको एक इस टाइप से आटी मारनी, ठीक है। आटी मार दी, थोड़ा और आगे ले लेते हैं। ये आटी मारने के बाद दूसरी रस्सी इसके ऊपर से और इन दोनों के नीचे से पीछे तरफ निकाल देनी है ऐसे, ठीक है। और इसी का सामने वाला हिस्सा इस लूप के अंदर डालते हुए आगे निकाल देना है। बड़ा ही आसान तरीका है, बस ध्यान से देखने की आवश्यकता है। ये हो गया, यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा, ठीक है दोस्तों। अब क्या करना है, जो अंदर का हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, इसको उठाना है और Bhawar kadi के अंदर डाल देना है। ऊपर से नीचे तरफ निकाल दीजिए ऐसे, और जितनी लंबाई ये वाली है उतनी लंबाई यहाँ छोड़ दीजिए और उसी हिसाब से क्या करना है, इसको वापस लेकर आ गए। वापस आने के बाद सेम इसके साथ डाल देना है यहाँ से। थोड़ा फटाफट देखेंगे क्योंकि detail से एपिसोड बना हुआ है, दोबारा समय इसके ऊपर बर्बाद करने से कोई फ़ायदा नहीं। ये हो गया, ठीक है, ये हो गया। यह आने के बाद इसके ऊपर से और इसके अंदर से ऐसे, और सबसे आखिरी में इसके साथ आगे निकाल दीजिए ये। तो ये बन गई अपनी तीन सिरे वाली गठान अलग प्रकार से, ठीक है दोस्तों। सेम बन गई, इसके बीच में किसी भी प्रकार का अंतर नहीं है, जैसे हमने शुरुआत में बनाई थी उसी हिसाब से ये भी बनी है। अब इसको नाप सकते हैं, ये वाली size और ये वाली size दोनों बराबर है कि नहीं, तो आप देख सकते हो बिल्कुल बराबर size में हमने बनाई है दोस्तों। तो इसी हिसाब से ये Bhawar kadi भी इसके अंदर सेट हो चुकी है। तो लगभग अपनी mohri पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुकी है। एक बार मैं आपको चारों तरफ से दिखाऊंगा इसको सेट करके, ऐसे सेट करते जो कैमरे में भी आ जाए। तो देख सकते हो दोस्तों, फाइनली mohri पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुकी है। एक बार समझाना चाहूँगा, देखिए ये मुंह वाला हिस्सा है, इसके बाद ये जो हिस्सा बीच वाला ये जाएगा गले के नीचे तरफ से, और दोनों हिस्से ये जाएंगे कान के पीछे से और गर्दन के ऊपर। तो इसको किस तरह से पहनना है एक बार देख लीजिए। मेरे पास अभी फिलहाल गाय भैंस कुछ नहीं है, फिर भी एक आइडिया आपको दे रहा हूँ किस तरह से पहनना है। देखिए ये वाला मुँह यहाँ से जानवर का मुंह चला जाएगा, उसके बाद ये दो हिस्से हैं, ये जाएंगे कान के पीछे से और गर्दन के ऊपर, और जो नीचे लटक रहा हिस्सा है Bhawar kadi वाला ये जाएगा खूंटे के साथ। तो चलिए दोस्तों, आज के एपिसोड में बस इतना ही। आप लोगों ने जो कमेंट्स की थी सुंदर Designer और एक अलग प्रकार की mohri किस तरह से बनानी है वो सिखाइए, तो आपकी कमेंट्स से आप पूरी हो जाती है। आपको ये mohri, mohri banane ka tarika कैसे लगा कमेंट्स में जरूर लिखें। वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसके बारे में कुछ सवाल है, कुछ सुझाव है वो भी कमेंट्स में जरूर लिखें। हम जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में इसी तरह की और एक इंटरेस्टिंग रोप टेक्निक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए और गर्व से बोलिए जय जवान जय किसान।